नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल airforce exam paper में। दोस्तों आज के क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं प्राचीन भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। तो ये क्वेश्चन सीरीज है और इसमें आपको 900 प्रश्न मिलेंगे, जिसका पार्ट वन हमारा जो है स्टार्ट हो रहा है और इसमें मैं आज आपको 90 प्रश्नों को हल कराऊंगा। ठीक है दोस्तों, इसलिए फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर एक लिखा हुआ है हमारा, सिंधु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियाँ थीं। कैसी गलियाँ थीं? चौड़ी और सीधी। क्वेश्चन नंबर दूसरा लिखा हुआ है, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के खंडहर निम्नांकित में से किस नदी के तट पर पाए जाते हैं? रावी और सिंधु नदी के तट पर। रावी और सिंधु नदी के तट पर पाए जाते हैं। नंबर तीसरा लिखा हुआ है, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी थी? अज्ञात लिपि, याद रखिएगा अज्ञात लिपि। नंबर चार, बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? चन्हुदड़ो। कौन सा था? चन्हुदड़ो था। पाँच नंबर क्या लिखा हुआ है हमारा, मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? उत्तर क्या है? धान्यागार सबसे बड़ा भवन है। नंबर छः लिखा हुआ है, विशाल स्नानागार ग्रेट बाथ कहाँ पर मिला था? तो मोहनजोदड़ो में मिला था। ठीक है, कहाँ मिला था? मोहनजोदड़ो। सात नंबर लिखा हुआ है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना निम्नलिखित में से किसकी मूर्ति थी? नृत्य करती हुई बालिका। ठीक है, किसकी मूर्ति थी? नृत्य करती हुई बालिका। अगला हमारा है नंबर आठ, देवी माता की पूजा संबंधित थी सिंधु घाटी सभ्यता के साथ संबंधित थी। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता के साथ। नंबर नौ देखिएगा आप लोग, नौ में लिखा हुआ हमारा है कि सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर बंदरगाह कौन सा है? लोथल। लोथल। दस नंबर लिखा हुआ है, लोथल नामक स्थान पर निम्नोक्त सभ्यताओं में से किसका जहाजी मालघाट था? सिंधु घाटी का। ठीक है, सिंधु घाटी का। ग्यारह नंबर क्या लिखा हुआ है, सिंधु अर्थव्यवस्था की ताकत क्या थी? कृषि। इसके बाद देखिएगा बारह नंबर क्या लिखा हुआ है, सिंधु सभ्यता के टेराकोटा में निम्नलिखित में से कौन सा पालतू जानवर विद्यमान नहीं था? गाय। इसका उत्तर क्या है? गाय विद्यमान नहीं थी। तेरह नंबर क्या लिखा हुआ है हमारा है कि देवी माता की पूजा संबंधित थी सिंधु घाटी सभ्यता के साथ संबंधित थी, सिंधु घाटी सभ्यता के साथ। चौथा नंबर देखिएगा, वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन क्या था? दूध और इसके उत्पाद। ये क्या था? वैदिक आर्यों का मुख्य भोजन था। पंद्रह नंबर देखिएगा लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा अन्न मनुष्य द्वारा सबसे पहले प्रयोग होने वालों में से था? क्या था? जौ। जौ या यव, ठीक, यव कहते हैं इसे। सोलह नंबर लिखा हुआ है, वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग पहले किया गया था? तांबा, जिसे कहते हैं ताम्र, इसका प्रयोग सबसे पहले किया गया था। सत्रह नंबर लिखा हुआ है, वेद शब्द का अर्थ क्या है? ठीक है, वेद शब्द का क्या अर्थ है? ज्ञान।
अगला देखिए आप लोग, नंबर अठारह लिखा हुआ आपके सामने लिखा हुआ है, पढ़िएगा इसे। आर्य आर्य पूर्वों के साथ अपने संघर्षों में सफल रहे क्योंकि उन्होंने घोड़ों द्वारा चलाए जा रहे रथों का प्रयोग किया था, इसलिए सफल रहे थे। उन्नीस नंबर क्या है हमारा, आरंभिक वैदिक काल में पूर्ण व्यवस्था आधारित थी, व्यवसाय पर आधारित थी। बीस नंबर देखिएगा, आर्यों को एक जाति कहने वाला पहला यूरोपीय कौन था? मैक्स मूलर विद्वान था, ठीक है, मैक्स मूलर विद्वान। अगला समझिएगा इक्कीस नंबर लिखा है, आर्यन जनजातियों की प्राचीनतम बस्ती कहाँ है? सप्त सिंध में। कहाँ है? सप्त सिंधु में है। बाईस नंबर देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सी जनजातीय सभा सामान्य रूप से जनजातीय सरदार मुखिया के चुनाव में शामिल होते थे? समिति और सभा, ठीक है, कौन? समिति और सभा। देखिए तेईस नंबर लिखा हुआ है, वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो कर वसूल करते थे उसे क्या कहते थे? बलि। याद रखिए, जो कर को वसूलते थे उसे क्या कहते थे? बलि कहते थे, ठीक है। चौबीस नंबर लिखा हुआ है, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से। याद रखिएगा आप लोग कि प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से लिया गया है। पच्चीस नंबर हमारा है, भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है मुंडोक उपनिषद, ठीक है, समझिएगा इसे क्या लिखा है, मुंडकोपनिषद, ठीक है, से लिया गया है। और छब्बीस नंबर लिखा हुआ है, निम्न में से किस विदुषी ने वाद विवाद में अज्ञेय याज्ञवल्क्य को चुनौती दी थी? गार्गी ने, ठीक है, गार्गी ने चुनौती दी थी। इसके बाद देखिएगा आप लोग सत्ताईस नंबर आपके सामने आ गया है। सत्ताईस नंबर में आपको चेक करना है, लिखा है कि गौतम बुद्ध का जन्म स्थान क्या था? लुम्बिनी। याद रखिएगा गौतम बुद्ध का जन्म स्थान क्या था? लुम्बिनी था। अट्ठाईस नंबर लिखा है, गौतम बुद्ध का जन्म स्थान किसके द्वारा अंकित किया गया था? अशोक मौर्य का लुम्बिनदेई स्तंभ, अशोक मौर्य का लुम्बिनदेई स्तंभ के द्वारा। उनतीस नंबर है, बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? तो शाक्य वंश से संबंधित, ठीक है, शाक्य। गौतम बुद्ध किस वंश से संबंधित थे? शाक्य वंश से संबंधित थे। और तीस नंबर हमारा है, प्रथम बौद्ध परिषद कहाँ आयोजित की गई थी? राजगृह में, ठीक है, प्रथम बौद्ध परिषद या संगीत कहाँ आयोजित की गई थी? राजगृह में। और देखिए इसके बाद में हमारे फिर से देखिए तीस क्वेश्चन हम समाप्त हो चुके हैं। आगे फिर से देखिएगा आप लोग, फिर से देखिए नंबर एक लिखा हुआ है, पांचवी बौद्ध परिषद का आयोजन किसने किया था? हर्ष ने किया था। याद रखिएगा आप लोग कि पांचवी बौद्ध परिषद का आयोजन हर्ष ने किया था। दूसरा लिखा हुआ है, बुद्ध का अर्थ क्या है? ज्ञान प्राप्ति, ठीक है, ज्ञान प्राप्ति है। तीन नंबर लिखा हुआ है, बौद्ध धर्म ने समाज के दो वर्गों को अपने साथ जोड़कर एक महत्वपूर्ण प्रभाव छोड़ा। ये वर्ग कौन से थे? स्त्रियां एवं शूद्र, ठीक है, स्त्रियां एवं शूद्र। चार नंबर है, बुद्ध ने अपना पहला प्रवचन कहाँ दिया था? सारनाथ में दिया था। पाँच नंबर देखिएगा, धातु से बने सिक्के पहले प्रकट हुए थे, बुद्ध के काल में प्रकट हुए थे। कहाँ से? बुद्ध के काल में प्रकट हुए थे। छह नंबर देखिएगा, प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसने की गई, किसमें की गई थी? पाली पाठ में की गई थी, ठीक है। प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसमें की गई थी? पाली पाठ में की गई थी। सात नंबर देखिएगा लिखा हुआ है, आरंभिक बौद्ध साहित्य किस भाषा में रचे गए? पाली भाषा में रचे गए, ठीक है, पाली भाषा में रचे गए थे। आठ नंबर पढ़िएगा आप लोग, लिखा है बौद्धों के पवित्र ग्रंथ, इसका क्या नाम था? ठीक है, तो बौद्धों के पवित्र ग्रंथ का नाम क्या था? त्रिपिटक, याद रखिए त्रिपिटक। नौ नंबर है बुद्ध के बौद्ध धर्म में बुल का संबंध बुद्ध के जीवन की किस घटना के साथ है? तो है जन्म से, ठीक है, जन्म से इसका संबंध है बुल शब्द का। देखिए इसके बाद में दस नंबर लिखा हुआ है आपके सामने, लिखा हुआ है कि भारत में पाँचवीं शताब्दी के प्राचीन विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ पर की गई थी? नालंदा में की गई थी, ठीक है, नालंदा में की गई थी। ग्यारह नंबर क्या लिखा हुआ है, बुद्ध को प्रबोध कहाँ प्राप्त हुआ था? बुद्ध को प्रबोध कहाँ प्राप्त हुआ था? बोध गया में प्राप्त हुआ था, बोध गया में। बारह नंबर है बुद्ध धम्म और संघ मिलकर कहलाते हैं त्रिरत्न, याद रखिएगा त्रिरत्न क्या कहलाते हैं? बुद्ध धम्म और संघ। तेरह है इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? बौद्ध धर्म, ठीक है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? बौद्ध धर्म। चौथा नंबर देखिएगा लिखा हुआ है बौद्धों के पवित्र अवशेषों पर निर्मित गुंबदाकार छत वाली अर्धगोलाकार रचना को क्या कहते हैं? स्तूप कहते हैं, ठीक है, किसे? बौद्धों के पवित्र अवशेषों पर निर्मित गुंबदाकार छत वाली अर्धगोलाकार संरचना, ठीक है, ये देखिए आपके सामने लिखा हुआ है, इसे क्या कहते हैं? स्तूप कहते हैं। पंद्रह नंबर है बुद्ध की मृत्यु किस वर्ष में हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में। इसे भी आप याद करिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके लिए है कि मृत्यु कब हुई थी? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व हुई थी। सोलह नंबर देखिएगा आप लिखा हुआ है भारतीय इतिहास के निम्नलिखित युगों में से किसके दौरान क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे? बुद्ध के युग में। बुद्ध के युग में क्षत्रिय जो थे वो एक विशिष्ट पहचान रखते थे। सत्रह नंबर है महावीर कौन थे? चौबीसवें तीर्थंकर थे महावीर। अठारह नंबर लिखा हुआ है कि महावीर भारत में जैन धर्म का संस्थापक कौन था? तो जैन धर्म का संस्थापक कौन था? महावीर थे, ठीक है, महावीर। उन्नीस नंबर वर्धमान महावीर ने परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किया था? पावापुरी में। किसने? वर्धमान महावीर ने, ठीक है, पावापुरी में परिनिर्वाण प्राप्त किया था। इसके बाद देखिएगा आप लोग बीस नंबर आपके सामने लिखा हुआ है, पढ़िएगा इसे, क्या लिखा हुआ है कि जैन साहित्य को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं इसे? अंग कहते हैं, ठीक है, अंग। इक्कीस नंबर पढ़िएगा आप लोग, प्राचीन भारत का प्रसिद्ध वह शासक कौन सा था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म अपना लिया था? चंद्रगुप्त, ठीक है, चंद्रगुप्त ने अपने जीवन के अंतिम समय में जैन धर्म अपनाया था। बाईस नंबर है दक्षिण भारत में प्रसिद्ध जैन केंद्र स्थित है श्रवणबेलगोला कर्नाटक में स्थित है, ठीक है, श्रवणबेलगोला। तेईस नंबर देखिएगा भारत में सबसे पुराना लौह युग जुड़ा हुआ है चित्रित धूसर मृदभांडों के साथ में जुड़ा हुआ है, ठीक है, पुराना लौह युग। चौबीस नंबर देखिएगा लिखा है छठी शताब्दी ईसा पूर्व मगध में किसका विशाल भंडार था? लौह का विशाल भंडार था, कहाँ पर? मगध में। पच्चीस नंबर देखिएगा मगध के उत्थान के लिए कौन सा प्रथम शासक उत्तरदायी था? बिंबिसार, ठीक है, मगध के उत्थान के लिए बिंबिसार उत्तरदायी थे। छब्बीस नंबर देखते हैं हम लोग, लिखा है उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया था, तो मगध ने, ठीक है, मगध ने पहली बार युद्ध में हाथियों का उपयोग किया था। सत्ताईस नंबर लिखा हुआ है सिकंदर महान का शिक्षक कौन था? अरस्तु।
और देखिए अट्ठाईस नंबर क्या लिखा हुआ है हमारा, प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा थी संस्कृत भाषा थी। और देखिए उनतीस नंबर देखिए, देखिए क्या लिखा हुआ है, उनतीस नंबर लिखा है हेरोडोटस को माना जाता है इतिहास का जनक या इतिहास का पितामह। आप याद रखिएगा कि हेरोडोटस को इतिहास का पिता कहते हैं। और तीस नंबर देखिए लिखा हुआ है अलेक्जेंडर सिकंदर और पोरस ने लड़ाई लड़ी थी। देखिए लड़ाई का नाम लिखा हुआ है हाइडेस्पीज में झेलम का युद्ध, ठीक है, हाइडेस्पीज में हुई थी और क्या हुआ था, झेलम का युद्ध। देखिए अगला क्या लिखा हुआ है आपके सामने, एक नंबर से फिर से स्टार्ट हमारा है, ठीक, कोई बात नहीं है, आपके साठ क्वेश्चन हो चुके हैं। देखिए एक नंबर लिखा हुआ है किसकी सेना ने ग्रीक शासक सिकंदर के साथ झेलम नदी के तट पर मुकाबला किया था? पोरस की सेना ने, ठीक है, किसने? पोरस की सेना ने। बाद दो नंबर लिखा हुआ है हमारा यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम क्या है? मूसा संहिता, मूसा संहिता। तीन नंबर महाभाष्य से लिखा था पतंजलि ने, पतंजलि ने क्या लिखा था? महाभाष्य लिखा था। चार नंबर प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा कौन सी थी? संस्कृत भाषा में प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखी जाती थी। पाँच नंबर है चंद्रगुप्त मौर्य के बाद मौर्य सिंहासन पर कौन बैठा था? बिंदुसार। छः नंबर देखिएगा यूनानियों को भारत से बाहर निकाल किसने निकाला था? चंद्रगुप्त मौर्य ने यूनानियों को भारत से बाहर निकाला था, चंद्रगुप्त मौर्य ने। याद रखिएगा आप लोग, इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है। सात नंबर देखिएगा बिंदुसार के शासन के दौरान अशांति कहाँ थे? तक्षशिला में थी अशांति, ठीक है। आठ नंबर क्या लिखा हुआ है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन यहाँ गुजारे, मतलब कहाँ गुजारे थे? तो श्रवण बेखला, श्रवण बेलगोला कर्नाटक में गुजारे, ठीक है, कहाँ? श्रवण बेलगोला। नौ नंबर देखिएगा अशोक की प्रशासनिक नीति में भारी परिवर्तन किस घटना से आया था? कलिंग युद्ध से आया था, ठीक है, कलिंग युद्ध से। दस नंबर देवानाम्रप्रिय के नाम से कौन विख्यात था? अशोक, ठीक है। तो देखिए नाम याद रखिए आप लोग, कौन था? देवानाम्रप्रिय, किसका नाम था? अशोक का नाम था। इसके बाद ग्यारह नंबर को आप लोग देखिएगा, लिखा हुआ है किस शिला राजा देश में अशोक ने कलिंग युद्ध के हताहतों का उल्लेख किया है और युद्ध त्याग की घोषणा की है। किसमें? शिला राजा देश और लिखा है ये एक्स और मतलब तेरह, ठीक है। इसमें बारह नंबर देखिए लिखा हुआ है चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा गया यूनानी राजदूत था, कि मतलब चंद्रगुप्त दरबार में जो यूनानी राजदूत भेजा गया था उसका नाम क्या था? मेगस्थनीज भेजा गया, ठीक है। इंडिका किसने लिखी थी? इंडिका इसकी पुस्तक थी मेगस्थनीज की। अगला है चौदह नंबर मौर्य दरबार में ग्रीस के राजदूत का नाम क्या था? तो मेगस्थनीज। तो मतलब क्या है कि मेगस्थनीज कहाँ का राजदूत था? ग्रीस का, ठीक है। पंद्रह नंबर देखिए अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया था? उपगुप्त से, ठीक है, किससे? उपगुप्त से प्रभावित होकर। सोलह नंबर लिखा हुआ है चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु चाणक्य। अब याद रखिएगा कि चंद्रगुप्त मौर्य का प्रसिद्ध गुरु कौन था? चाणक्य था। वो किस विद्या के संबंधित था? तक्षशिला से, ठीक है।
अगला देखिए सत्तर नंबर, कलिंग युद्ध किस वर्ष में हुआ था? दो सौ इकसठ बीसी लिखा हुआ आपके सामने लिखा हुआ है, ठीक है, दो सौ इकसठ। अठारह नंबर देखिए क्या लिखा हुआ है, अशोक पर कलिंग युद्ध का प्रभाव कहाँ दिखाई देता है? शिलाओं पर उत्कीर्ण तेरहवें राज्यादेश में। उन्नीस, मौर्य काल के दौरान शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र निम्नलिखित में से कौन सा था? तक्षशिला, ठीक है, तक्षशिला। बीस नंबर, अर्थशास्त्र के लेखक किसमें संस्कृत किसके समकालीन थे? चंद्रगुप्त मौर्य के समकालीन थे अर्थशास्त्र के लेखक। और लिखा है किस नंबर के अर्थशास्त्र की रचना किसने की थी? कौटिल्य ने की थी, जिसका दूसरा नाम क्या है? विष्णुगुप्त ने की थी, ठीक है, विष्णुगुप्त अथवा। और देखिए इसके बाद में हमारा बाईस नंबर लिखा हुआ है, निम्न अशोक के शिलालेख की लिपि किस लिपि में खुदे हुए थे? तो देखिए अशोक के शिलालेख थे वो ब्राह्मी लिपि में खुदे हुए थे। तेईस नंबर देखिए, निम्न में से किसने और कब पहली बार अशोक के शिलालेखों का अर्थ स्पष्ट किया था? अठारह सैंतीस में। और किसने? जेम्स प्रिन जेम्स प्रिंसेप ने, ठीक है, जेम्स प्रिंसेप ने। चौबीस नंबर देखिए, किस प्रसिद्ध शासक को शिलालेखों का जनक कहा जाता था? अशोक को। पच्चीस नंबर, मौर्य वंश के शासन के दौरान लिखा स्थानिक कौन था? जिला प्रशासक था, वो था स्थानिक। छब्बीस नंबर देखिए, मौर्य वंश के तत्काल बाद किस वंश ने आकर मगध पर राज्य शासन किया? शुंग वंश ने, ठीक है, शुंग वंश ने स्टार्ट किया। अब इसके बाद देखिए, मिलिंद पन्हो क्या है? बौद्ध पाठ है मिलिंद पान्हो। अट्ठाईस नंबर लिखा है, चरक किसके राजनीतिक थे? राज चिकित्सक थे, ठीक है, चरक जो थे वो किसके राज चिकित्सक थे? कनिष्क के। उनतीस नंबर, कुणाल काल में भारतीय और ग्रीक शैली के मिश्रण से विकसित कला विद्यालय को किस नाम से जाना जाता है? गांधार कला के नाम से जाना जाता है। और तीस नंबर हमारा लिखा हुआ है, कुणाल कुषाण वंश के प्रसिद्ध राजा का नाम क्या था? कनिष्क, ठीक है। इस प्रकार से हमारे 90 क्वेश्चन समाप्त हो गए। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस सीरीज को लगातार आप लोग देखते रहिएगा, इससे आपकी हिस्ट्री जो है बहुत ही मजबूत हो जाएगी। वीडियो को लाइक फटाफट से कर दीजिए और दोस्तों के पास वीडियो शेयर भी करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।